नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Kosi Study यूट्यूब चैनल पर आने के लिए। दोस्तों, राज्यों में चौरानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर काउंसलिंग की दूसरी चरण 13 अगस्त को समाप्त हो गई है। यहाँ पर देखेंगे नब्बे हज़ार सात सौ बासठ पदों के लिए ढाई लाख अभ्यर्थी शामिल हैं, फिर भी चालीस हज़ार के आसपास सीटें खाली रह जाने की संभावना है। यहाँ पर ऐसा क्यों बताया गया है वो सारी जानकारी दी गई है। साथ ही साथ जब 3rd फेज का शेड्यूल जारी किया जाता है और काउंसलिंग समाप्त होती है तो बची हुई जो सीटें रहती है उस पर क्या काउंसलिंग फिर से होगा या नहीं होगा, इस पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का क्या बयान आया है वो भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर स्पष्ट किया गया है, बिहार प्रारंभिक शिक्षकों स्कूलों में शिक्षक बहाली कोटिवार अभ्यर्थी नहीं मिलने के वजह से सीटें रिक्त जा रही है। तीसरे चरण की काउंसलिंग की तिथि जल्द ही जारी होगी। यहाँ पर देखेंगे तो प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ पदों के लिए शिक्षक बहाली के लिए काउंसलिंग चल रही है। पंचायत से नगर निकाय तक नौ हज़ार विभिन्न नियोजन इकाइयों में लगभग ढाई लाख अभ्यर्थी हैं। इसके बावजूद अब तक काउंसलिंग के आधार पर लगभग चालीस हज़ार सीटें खाली रह जाने की संभावना है। नियोजन इकाइयों में कोटिवार और विषयवार के हिसाब से अभ्यर्थी नहीं मिलने के कारण 40 से 45 प्रतिशत सीटें खाली जा रही है। कोटिवार रिक्त सीटों के लिए अभ्यर्थी नहीं मिलने से सीटें खाली रह रही है। काउंसलिंग से छूटे हुए और रद्द किए गए नियोजन इकाइयों को तीसरे चरण में शामिल किया जाएगा। तीसरे चरण की काउंसलिंग की तिथि जल्द ही जो है शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया जाएगा। इसी के साथ गड़बड़ी की लगातार मिल रही शिकायत की वजह से पहले चरण में मेधा सूची भी रद्द की गई थी। उसके साथ ही देखेंगे प्रथम चरण में गड़बड़ी वाले 400 से अधिक नियोजन इकाइयों की मेधा सूची भी रद्द की गई थी। फाइनल मेधा सूची बनने में गड़बड़ी की शिकायत मिली। काउंसलिंग के दौरान फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर अभ्यर्थी काउंसलिंग में पहुंचे हुए थे, तो कुछ जगह जो है धांधलीवाड़ा की वजह से भी काउंसलिंग प्रक्रिया रद्द की गई थी। तो अब ऐसे नियोजन इकाइयों का काउंसलिंग 3rd फेज में होगा। साथ ही साथ जिन नियोजन इकाइयों द्वारा फाइनल मेधा सूची जारी नहीं की गई थी और उनका भी काउंसलिंग नहीं हुआ है तो उनका भी 3rd फेज में काउंसलिंग होगा। 15 अगस्त के बाद काउंसलिंग के लिए शेड्यूल जारी किया जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर देखेंगे कि बांका मधुबनी की तीन प्रखंड नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग रद्द की गई है। यहाँ पर देखेंगे शुभमगंज अमरपुर प्रखंड नियोजन इकाई की सात, नौ और दस अगस्त की काउंसलिंग भी रद्द की गई है। इसके बाद बांका जिले के है ये। इसके बाद देखेंगे मधुबनी के डीएम और डीओ की रिपोर्ट पर बसोपट्टी प्रखंड नियोजन इकाई की सात अगस्त की काउंसलिंग रद्द कर दी गई है।
बहुत सारे अभ्यर्थी जो अभी तक चयनित नहीं हो पाए हैं, केवल उनका ये सवाल रहता है जो सीटें बची जा रही है, जहां पर काउंसलिंग हो गई है और वहां पर सीट बच गई है, क्या ऐसे जगहों पर फिर से काउंसलिंग होगी? यहां पर देखिए क्या जवाब आया है शिक्षा मंत्री का। रिक्त सीट जहां पर बच गई है, क्या वहां पर जो है फिर से काउंसलिंग की जाएगी, मौका मिलेगा? तो बिल्कुल मौका दिया जाएगा। विभिन्न चरणों में काउंसलिंग की गहन समीक्षा के बाद रिक्त सीटों की गणना की जाएगी, फिर उसके बाद काउंसलिंग का मौका दिया जाएगा। यहाँ पर साफ-साफ मेंशन किया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे और भी जानकारी दी गई है। काउंसलिंग में सीटें क्यों खाली बच रही है, शिक्षकों की बहाली के लिए जो सीटें खाली बच रही है ऐसा क्यों? तो कोटिवार और विषयवार अभ्यर्थी नहीं मिलने के कारण कहीं-कहीं सीटें खाली जा रही है। एक अभ्यर्थी ने कई नियोजन इकाइयों में आवेदन किया है, लेकिन वो काउंसलिंग किसी एक ही जगह पर करवा पा रहे हैं। इसके बाद सीट, अ, सीट रिक्त तो कमी दूर कैसे होगी? सरकार का लक्ष्य है कि शिक्षकों के सभी रिक्त पदों को भरा जाए। समीक्षा कर योग्य अभ्यर्थियों को रिक्त सीटों या पदों को भरने के लिए मौका दिया जाए। तो सबसे ज़्यादा जो सवाल आपका रहता है, जो जहां पर काउंसलिंग हो गई है और सीटें खाली जा रही है, तो क्या वहां पर जो है काउंसलिंग का मौका दिया जाएगा? तो यहां पर बिल्कुल मौका दिया जाएगा। गहन समीक्षा के बाद जहां पर सीटें खाली बच रही है वहां पर काउंसलिंग का दोबारा मौका दिया जाएगा। तो देखते हैं आगे जो है फोर्थ फेज आता है या फिर नहीं आता है, जहां पर सीटें खाली बच गई है वहां पर फिर से काउंसलिंग होता है या नहीं होता है। आगे हम आप सभी को अपडेट भी करते रहेंगे, तो हमारे साथ जुड़े रहने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।